नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित चीमा स्वागत करता हूं आपका आज की एक नई वीडियो में। आज दोस्तों आप पहुंचा हूं पंजाब के एक शहर भटिंडा में, जहां आपको कमाल की मशीन दिखाने वाला हूं। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि गेहूं का सीज़न आने वाला है, सरसों का सीज़न आने वाला है, चने की निकासी होगी, चने का सीज़न आने वाला है। तो किसान परेशान है कि मैं किस कंपनी का थ्रेसर या मल्टी क्रॉप थ्रेसर लूँ जिससे मेरी फसल की अच्छे से निकासी हो जाए, क्योंकि लेबर की समस्या आजकल हर जगह देखने को मिल जाती है, किसान परेशान हो जाता है। तो उस लेबर की समस्या से छुटकारा और आपकी फसल समय से खेत से उठ जाए, उसके लिए आज आपको एक कमाल की मशीन दिखाने के लिए जा रहा हूँ दोस्तों, जो कि अपने आप में एक यूनिक मशीन रहने वाली है, यूनिक मल्टी क्रॉप थ्रेसर रहने वाला है। तो ज़्यादा बात ना करते हुए सीधा मैं आपको थ्रेसर के पास ही लेकर के चलता हूं और जानकारी देता हूं कि किस तरीके से ये थ्रेसर आप लोगों के लिए अलग रहने वाला है और ख़ास रहने वाला है। सारी विशेषताएं आपको बताऊंगा, उसके बाद में आप लोग इतना भी समझ पाएंगे कि क्या आपके लिए 2024 में ये थ्रेसर लेना वैल्यू फॉर मनी रहने वाला है या नहीं। तो चलिए दोस्तों वीडियो के आगे कंटिन्यू करते हैं और जान लेते हैं इस कमाल के मल्टी क्रॉप थ्रेसर के बारे में। तो दोस्तों थ्रेसर के पास आपको लेकर के आ गया हूँ। थ्रेसर आप लोगों के सामने खड़ा है, मल्टी क्रॉप थ्रेसर है दोस्तों, सरदार एग्रो इंडस्ट्री का बना हुआ ये मल्टी क्रॉप थ्रेसर है। ये थ्रेसर आपको कुछ अलग दिखाई दे रहा होगा, साइज इसका बहुत बड़ा दिखाई दे रहा होगा। ये थ्रेसर कम कंबाइन भी आप इसको कह सकते हो। ये इस तरीके का थ्रेसर है दोस्तों जिसके अंदर आपको क्या है कि अपनी जो फसल है, जैसे खेत में आपकी पूरी फसल फैली हुई होती है, अब लेबर से आप उसको इकट्ठा करवाते हो, तो इस थ्रेसर के साथ में आपको उसको इकट्ठा करवाने की ज़रूरत नहीं है। पूरे खेत में ही आप इसको ट्रैक्टर के साथ लगा करके अपनी फसल की निकासी कर सकते हो। चलते रहोगे, ये थ्रेसर चलता रहेगा, साथ साथ इसके अंदर आप पीछे से जो अपनी फसल है उसके उसको डालते जाओगे और ये साथ ही साथ उसको निकालता जाएगा। और कमाल का जो फीचर है इसके अंदर वो ये है कि उसको साथ में ही स्टोर करता जाएगा। ये अगर आप देख रहे हैं आगे, ये अनाज का टैंक है यहाँ पर, और पीछे आप देख रहे हैं ये ये भूसे का टैंक है। और कमाल की बात क्या है, मैनुअली आपको कुछ नहीं करना होता इसके अंदर, प्रेशर जैक यहाँ पर लगा हुआ है, ऑटोमेटिकली भूसे को अनलोड भी ये कर देता है। तो इन सारे फीचर्स से दोस्तों ये लैस होने वाला है कमाल का थ्रेसर। चलिए मैं आपको फ्रंट से शुरुआत करके इसकी चलता हूँ और जानकारी देता हूँ कि इसके अंदर कौन कौन से जो यूनिक फीचर हैं वो आपको देखने को मिल जाते हैं। हिच भी अगर आप इसका देखोगे तो अमूमन जितने थ्रेसर आप लोगों ने देखे हैं सभी से डिफरेंट आपको मिलेगा, हैवी ड्यूटी साइज का आपको देखने को मिलेगा। इसके अंदर जो बेल्ट आप देख रहे हैं ये डी बेल्ट का यूज इसके अंदर किया गया है दोस्तों, जो कि अमूमन बेल्ट से ज़्यादा हैवी ड्यूटी होती है, लाइफ ज़्यादा होती है और टूट फूट इसके अंदर कम होती है। और यहाँ पर पुली का जो साइज है ना, यहाँ पर थ्री स्पीड आपको मिलने वाली है। इससे क्या होगा, जो आपके फ़ैन है, जैसी आपकी फसल है उसी हिसाब से आप अपने फ़ैन की स्पीड को कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हो। इस तरफ अगर हम आएंगे तो यहाँ पर आप देखोगे ये पूरी सीढ़ी यहाँ पर लगाई गई है, जिसके साथ आप जो है इसके अंदर देख सकते हो, इसके टैंक को एक्सेस कर सकते हो कि कितना माल इसके अंदर जो है वो लोड हो चुका है। यहाँ पर अगर आप आगे की तरफ आएंगे तो इसके अंदर एक यूनिक फीचर और आपको मैं दिखाता हूँ जो इस मशीन को सबसे अलग बना देता है, वो है इसके अंदर यहाँ पर ये बेल्ट वाला सिस्टम। यहाँ पर क्या है कि आपको मैनुअली पाना चाबी लेकर के अपनी बेल्ट, जैसे मान लो आपको टाइट करनी है या बेल्ट चेंज करनी है तो मैनुअली उसको पाना चाबी से खोलने की ज़रूरत नहीं है। इसके अंदर यहाँ पर देखोगे आप तो एक हैंडल लगा दिया है, जिसकी सहायता से अपनी बेल्ट को आप यहीं से जो है ढीला और टाइट कर सकते हो। यहाँ पर आप ये देख रहे होगे तो इसी से जो है वहाँ पर अगर आप दिखाएंगे किसान भाइयों को तो बेल्ट टाइट और ढीला इसी हैंडल से हो जाती हैं आपकी। तो पाना चाबी वाला जो झंझट है वो भी कंपनी ने आप लोगों के लिए बिल्कुल ही ख़त्म कर दिया है। उसके बाद में यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये इसका जो है अनाज वाला टैंक आपको दिखाई देगा, जिसके अंदर आठ से नौ कुंटल अनाज आपका ये स्टोर कर लेता है। और इसके अंदर भी यूनिक फीचर आपको ये मिल जाता है कि इसको आप डायरेक्टली इसके ऊपर जो होपर है इसका डायरेक्टली ट्रॉली में अगर आप अनाज कर, लोड करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। और अगर आप इसके साथ चाहते हो कि मुझे इसके टैंक के अंदर लोड नहीं करना और अपना बोरा भरना है तो बोरा भी यहाँ पर लगा करके आप भर सकते हो। कंप्लीट इसके अंदर सिस्टम को जिस तरीके से दिया गया है, जिस तरीके से आपको यूज़ इसको करना है वैसे आप इसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप लोग देखेंगे तो ये इसका पूरा भूसे का जो टैंक है वो आपको दिख जाएगा। लगभग नौ से दस कुंटल भूसा इसके अंदर स्टोर हो जाता है एक बार में ही। और जो दोनों टैंक है आपका अनाज वाला हो गया और भूसे वाला हो गया, ये ऊपर से पूरी तरीके से कवर्ड है। ऐसा होता है सीज़न के बाद में जब मशीन बाहर खड़ी रहती है तो उसके अंदर पानी ना जाए, रस्टिंग वाली दिक्कत ना आए, तो उसको भी ध्यान में रख करके ये चीज़ें इसके अंदर डिज़ाइन कंपनी ने कर रखी हैं। प्लस सेफ्टी भी रहती है, अनाज आपका या भूसा आपका जैसे खेत में आप चला रहे हो, मान लो कोई मेड़ आ जाती है तो बिखरेगा नहीं इसके अंदर से, तो वो वाला जो फीचर है वो भी आपको इसके अंदर देखने को मिलने वाला है। अगला जो फीचर इसके अंदर आपको मिलेगा वो मिलेगा कि इसके अंदर जो आपको फ्लाईव्हील ये दिख रहे हैं, ये अमूमन जो थ्रेसर आप लोगों ने देखे हैं उससे हैवी ड्यूटी मिलेंगे। लगभग एक कुंटल चालीस किलो इस एक जो फ्लाई व्हील है वेट है इसका, और ऐसे इसके अंदर दो फ्लाई व्हील यहाँ पर लगे हुए हैं, जिसका फ़ायदा क्या होता है, जो लोड है लोड को डिस्ट्रीब्यूट ये करने का काम दोस्तों करते हैं इसके अंदर जो ये फ्लाई व्हील लगाए गए हैं। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो इसकी बेल्ट वगैरह है उसको भी पूरी तरीके से कवर किया गया है। उसके ऊपर बड़ा शानदार प्रोटेक्शन के लिए प्रोटेक्शन गार्ड लगाया गया है, जिसकी सहायता से क्या होता है कि आपका कोई हाथ वगैरह इसके अंदर ना जाए, उसको भी प्रोटेक्ट करता है। प्लस इसके लुक को भी चार चांद लगाने का दोस्तों ये काम करता है। टायर भी अगर आप लोग देखेंगे इसके अंदर तो जैसा थ्रेसर हैवी ड्यूटी है, टायर भी आपको हैवी ड्यूटी ट्रैक्टर साइज वाले ही देखने को मिल जाते हैं। बारह चार अट्ठाईस के आपको इसके अंदर टायर मिलेंगे, जो कि आप कह सकते हो कि थ्रेसर इंडस्ट्री में थ्रेसर को अपने आप में यूनिक बना देते हैं। इसके अंदर टायर साइज हैवी ड्यूटी दिया गया है और जेके के टायर दोस्तों दिए गए हैं। यहाँ पर भी आपको चॉइस मिल जाती है। इसके अलावा भी अगर आप लोग टायर चाहते हैं इसके अंदर तो कंपनी ने वो ऑप्शन भी आप लोगों के लिए प्रोवाइड इसके अंदर करा रखा है। जो इसकी साइड वाली बेल्ट है जो थ्रेसर तक आपके आरपीएम लेकर के जाती हैं, तो उन बेल्ट को भी आप देखोगे तो यहाँ से एक्सेस कर सकते हो। कोई पाना चाप भी आपको नहीं लगाना है। अगर आपको बेल्ट को चेंज करना है या टाइट करना है तो यहाँ इसके लिए भी ये गियर लीवर कंपनी ने दे दिया है, जिसके साथ में आपकी जो बेल्ट है वो ढीली हो जाती है और यहीं से आप उनको टाइट कर सकते हो। तो ये फीचर भी इसको अपने आप में अलग बना देता है। और यहाँ पर एक और चीज़ आप देखोगे, जैसा मैंने आपको आगे दिखाया था, यहाँ पर भी उसी तरीके की डी बेल्ट का यूज़ किया गया है, जो कि अपने आप में हैवी ड्यूटी बेल्ट है और इसको भी पूरी तरीके से कवर अप कर दिया है। पहली चीज़ तो लुक को अट्रैक्टिव बनाने का काम करता है, दूसरा सेफ्टी पर्पज से अगर आप लोग इसको देखते हो तो सेफ्टी के पर्पज से भी ये जो है काफ़ी जो है हेल्पफुल रहता है। तो जैसे आपका टैंक फुल भर जाता है उसके बाद में आप उसको उसको अनलोड करना है, तो जैसे आप लोगों ने देखा है बड़ी कंबाइन मशीन में होता है, वैसे ही इसके अंदर ये एग्जॉस्ट एक तरीके से आप कह सकते हो दिया गया है, जिसकी सहायता से आप जो अनाज है उसको काफ़ी इजीली जो है अनलोड कर सकते हो। मैनुअली जैसा मैं आपको शुरुआत से बता करके चल रहा हूँ, कंपनी ने इतना ध्यान रखा है कि मैनुअली आपको इसके अंदर कुछ करने की ज़रूरत ही ना पड़े। जो इसका ये होपर है ये आप देखोगे, अमूमन जो थ्रेसर आप लोगों ने देखे हैं उससे इसका जो होपर है वो बड़े साइज का दिया गया है, जिसका बेनिफिट ये होता है जैसे किसान इसके अंदर फसल डालेगा तो फसल उसकी इधर उधर बिखर भी जाती है अगर इस होपर का साइज छोटा होता है। तो इसके अंदर होपर का साइज बड़ा दिया गया है, आप इजीली फसल उठाओगे और इसके अंदर आसानी से डाल सकते हो, क्योंकि ये जो थ्रेसर है ये चलता फिरता थ्रेसर है दोस्तों। जैसे कंबाइन आप लोगों की काम करती है, मैंने शुरुआत में भी आपको बताया, वैसे ही सेम ये काम करने वाला है। ऐसा नहीं है कि आपको लेबर की सहायता से अपनी जो फसल है वो उसको एक जगह इकट्ठा करवाना पड़ेगा तब उसके अंदर मशीन के आप निकालोगे, क्योंकि जब किसान की फसल तैयार हो जाती है तो बड़ा कम समय मिलता है उसको फसल खेत से उठाने के लिए। कहीं बरसात का प्रकोप आ जाता है, कहीं लेबर ना मिलने की झंझट आ जाती है। उन सारी झंझटों का एक निचोड़ निकाला है कंपनी ने और ये कमाल का थ्रेसर कंपनी ने बनाया है। यहाँ पर आप देखोगे एक जो गियर लीवर है, यहाँ पर आपको ये दिख रहा है दोस्तों। अब ये जो गियर लीवर है ये किसके लिए है दोस्तों? इसके अंदर जो पीछे होपर है इसको भी इसकी स्पीड को कम ज़्यादा करने के लिए यहाँ पर गियर बॉक्स दिया गया है स्पेशली। अगर आप लोग देख पा रहे होंगे इसके अंदर चार स्पीड आपको मिलेंगी फॉरवर्ड के लिए, दो स्पीड आपको गियर बॉक्स की सहायता से मिलेंगी और दो स्पीड आपको इस यहाँ पर जो बेल्ट है इसके अंदर उसकी सहायता से मिल जाएंगी, उसको आप चेंज कर सकते हो। टोटल चार स्पीड आपको इसके अंदर मिलने वाली है, यानी कि आपको जितनी स्पीड में इसके अंदर जो आपका अनाज है उसको भेजना है उसी स्पीड से आप यहाँ से उसको कंट्रोल कर सकते हो। और दोस्तों इसके अंदर रिवर्स गियर की भी प्रोविजन मिल जाती है। मान लो आपका मुट्ठा इसके अंदर अटक जाता है या आपको रोकना है, कोई उस तरीके की दिक्कत आपके साथ में होगी तो यहीं से आप उसको रिवर्स कर सकते हो। ट्रैक्टर पर जाना नहीं है आपको, ऐसा नहीं है कि मशीन बंद करनी पड़े या वो दिक्कत आ जाए, क्योंकि वो पॉसिबल भी नहीं होता। जब मशीन चल रही है तो उसके आरपीएम जब बने हुए हैं तो ऐसा नहीं है कि आप लोगों ने ट्रैक्टर बंद कर दिया तो एकदम से मशीन रुक जाए। तो उस कंडीशन में भी कंपनी ने यहाँ पर खास ख्याल रखा है और ये गियर बॉक्स पीछे डाला है, जिसकी सहायता से आप स्पीड को भी इसकी मेंटेन कर सकते हो और रिवर्स करना चाहते हो तो रिवर्स भी यहीं से आप लोग कर सकते हो। दोस्तों इसका जो टैंक है भूसे वाला उसको अनलोड करने के लिए भी आप यहाँ पर देख रहे हैं हाइड्रोलिक जैक दिया गया है और हैवी ड्यूटी हाइड्रोलिक जैक इसके अंदर लगाया गया है, जिसकी सहायता से आसानी से आप इसके अंदर जो भूसा है उसको अनलोड कर सकते हो। जैसा मैं आपको शुरुआत से बता करके चल रहा हूं कि मैनुअली इसके अंदर आपको कुछ नहीं करना है, कंपनी ने छोटी-छोटी चीज़ों का बारीकी से ख्याल इसके अंदर रखा है। दोस्तों उसके बाद में जो अगला फीचर है इसका वो ये है, जैसे मैंने आपको दिखाया ऊपर ये टैंक लगा हुआ है। अब कुछ किसान भाई चाहते हैं कि हमें टैंक में भूसा स्टोर नहीं करना है, हमें तो उसको खेत में फैलाना है या खेत में बिखेरना है, तो वो काम भी आप इसके साथ में कर सकते हो। यहाँ पर जो फ़ैन है इसके चार फ़ैन दिए गए हैं और ये एग्जॉस्ट है उनके, तो यहाँ पर आप इसको अनलॉक करके खोल करके भूसा आप अगर इकट्ठा करना चाहते हो, ढेर उसका लगाना चाहते हो खेत में, तो वो भी लगा सकते हो, उसका भी ऑप्शन मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि जैसे इसके अंदर टैंक दे दिया तो आपको आपका जो भूसा है वो टैंक में ही स्टोर होगा, तो उस चीज़ का भी खास ख्याल कंपनी ने यहाँ पर रखा है। दोस्तों चलते हैं इसके अगले फीचर की तरफ। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जो इसका साइड वाला एलिवेटर है, जिसकी सहायता से जो कचरा थोड़ा बहुत रह जाता है आपके अनाज में उसको फिल्टर करने का ये काम करता है, दोबारा से आपके होपर में पीछे डाल देता है। तो इसको भी अपने आप में यूनिक तरीके से डिज़ाइन किया गया है। अमूमन आप लोगों ने देखा है एक साफ्ट सी दी रहती है, उसके सहायता से पीछे जाता है। कई बार क्या होता है कि कचरा उसके अंदर फंस भी जाता है, लेकिन इसके अंदर जो मैकेनिज्म है वो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूँगा, चैन वाला मैकेनिज्म दिया गया है। इसके अंदर कचरा फंसने वाली या चोक होने वाली दिक्कत नहीं आती है। तो ये भी एक यूनिक फीचर है इसके अंदर जो इस थ्रेसर को सबसे अलग मार्केट में बना देता है। दोस्तों जो अगला फीचर है इस थ्रेसर का वो है इसका अपने आप में वेट। अब मैं आपको जैसे इसका वेट बताऊंगा आप लोग इसकी क्वालिटी को जस्टिफाई कर पाएंगे कि किस क्वालिटी से इसको डिजाइन किया गया है। दोस्तों इस थ्रेसर का जो वेट है वो लगभग आपको 42 कुंटल के आसपास वजन मिल जाता है। 42 कुंटल वजनी है ये थ्रेसर दोस्तों। तो आप कह सकते हो सालों साल चलने वाला है, हैवी ड्यूटी कंपनी ने बनाया है। एक एक चीज इसके अंदर सोच समझ करके डाली है, हैवी ड्यूटी डाली है ताकि सालों साल मेरा किसान भाई इसके साथ में काम कर पाए। दोस्तों अब आप लोग सोच रहे हैं कि थ्रेसर इतना बड़ा है, बयालीस कुंटल का थ्रेसर है दोस्तों ये, तो ट्रैक्टर इसको कितने एचपी का चलाएगा? तो ऐसा नहीं है दोस्तों, जैसा मैंने आपको बताया एक एक चीज़ को बड़ा सोच समझ करके इसके अंदर डिज़ाइन करके डाला गया है, जिसकी सहायता से जो ये थ्रेसर है ये लोड फ्री चलता है। मात्र 45 एचपी का ट्रैक्टर भी इस कमाल के थ्रेसर को चला सकता है। उसके एबव आप कितने भी एचपी के ट्रैक्टर से चला लें, कम से कम आप 45 एचपी के ट्रैक्टर से भी इस कमाल के थ्रेसर को, हैवी ड्यूटी थ्रेसर को आसानी से चला सकते हैं, अपनी जो फसल है उसकी निकासी कर सकते हैं। दोस्तों अब आपके दिमाग में बहुत टाइम से एक क्वेश्चन चल रहा होगा कि हम इसके साथ में कौन-कौन सी फसलों की निकासी कर सकते हैं, कौन-कौन सी जो फसलें हैं वो इसके साथ में निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दूं, धान और मूंगफली को छोड़ करके आप सभी फसलों की निकासी इस एक मल्टी क्रॉप थ्रेशर के साथ में आसानी से कर सकते हो। समय, पैसा और लेबर तीनों से छुटकारा पा सकते हो। सभी फसलों की निकासी करने में ये मशीन सक्षम है, चाहे आप बात गेहूं की कर रहे हैं, बात सरसों की कर रहे हैं, चने की कर रहे हैं, सोयाबीन की कर रहे हैं, या बात आप किसी अन्य फसल की कर रहे हैं। जैसे कि आने वाला समय इन फसलों का है, आप देख रहे हैं कि अच्छा एक थ्रेसर हम ले लें तो आपकी लिस्ट में ये थ्रेसर नंबर वन हो सकता है, क्योंकि इसके जो फीचर्स हैं वो आपको मार्केट में सभी मौजूद मल्टी क्रॉप थ्रेशर से डिफरेंट देखने को मिल जाते हैं। जिसमें कि हमने बात की इसके टायर्स की, हमने बात की इसके टैंक की, या मैंने बात की इसके गेहूं वाले टैंक की। ये डिफरेंट है जो इस कमाल के थ्रेसर को मार्केट में सबसे अलग खड़ा कर देता है। अब यहीं पर भी फीचर नहीं खत्म होते दोस्तों, इसके बाद भी इसके अंदर फीचर छूट जाते हैं दोस्तों। इसके साथ में आपको लाइट्स हैं, इसके अंदर जो दो लाइट हैं, बैक लाइट एलईडी, वो आपको मिलने वाली हैं। साथ में ही इसकी इसके अंदर आपको एक ब्लेड की जो सेट है, जो डब्बी है, वो देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर इसके अंदर ग्रीस गन वगैरह भी आपको दोस्तों मिलने वाली है, जो कि कंपनी ही आपको फ्री ऑफ कॉस्ट देने वाली है। उसके साथ साथ में एक जाल तो इसके अंदर दोस्तों लगा हुआ है, उसके अलावा दो जाल आपको extra company free of cost provide कराएगी। जैसे ही आपको फसल की निकासी करनी है, जिस भी फसल की निकासी करनी है, आप अपनी रिक्वायरमेंट कंपनी को बताएंगे और कंपनी आपको दो जाल इसके साथ में फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कराने वाली है। तो दोस्तों आप लोगों ने इसके ओवरऑल फीचर्स के बारे में भी जान लिया कि कौन-कौन से फीचर्स से ये लेस है। अब बात निकल करके आ जाती है कि कंपनी की सपोर्ट क्या मिलेगी। तो दोस्तों आपको कंपनी इसके ऊपर एक सीज़न की वारंटी प्रोवाइड करा रही है, जिसके अंदर आपके अगर ब्रेकडाउन हो जाता है, किसी भी तरीके की दिक्कत आ जाती है, तो कंपनी आपको प्रॉपर सपोर्ट एक सीज़न की प्रोवाइड कराने वाली है। अब बात निकल करके आ जाती है दोस्तों प्राइसिंग की। तो प्राइसिंग आपको इसलिए नहीं बता पाऊंगा, वीडियो आज अपलोड हो रहा है 2024 में, आप देख रहे हो 2025 में या 2024 के लास्ट में, तो क्या होगा कि लोहे के प्राइस में जैसे इंक्रीजमेंट होता है या डिक्रीजमेंट होता है, तो इसके प्राइस में भी इंक्रीजमेंट डिक्रीजमेंट आएगा। आज मैं आपको अगर एक प्राइस बता दूंगा, आप छः महीने बाद वीडियो देखोगे, आप कंपनी को बोलोगे कि जी वीडियो में ये प्राइस बताया गया था और आप अब प्राइस ज़्यादा मांग रहे हो या कम मांग रहे हो, तो वो एक दिक्कत आ जाती है ट्रस्ट वाली। तो प्राइस के लिए या अधिक जानकारी के लिए इसकी नीचे कॉन्टैक्ट नंबर आपको वीडियो की स्क्रीन में भी शो हो रहे होंगे और डिस्क्रिप्शन में कंपनी का पूरा पता और कॉन्टैक्ट नंबर आपको मिल जाएंगे, वहाँ से भी आप कंपनी को कॉल कर सकते हो और अपनी जो भी क्वेरी है इस कमाल के थ्रेसर को लेकर के वो आसानी से आप सोल्व कर सकते हो। तो ये थी आज की वीडियो आप लोगों के लिए इस कमाल के मल्टी क्रॉप थ्रेसर की, sardar multicrop thresher मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है, जो कि फीचर से भरपूर है। क्वालिटी मैंने आपको बता दी कि किस तरीके की है। अब आप लोग वीडियो में कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, आपको ये वीडियो कैसी लगी है। वीडियो पसंद आई हो लाइक सब्सक्राइब फॉलो कर लीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करिएगा, ताकि जो किसान भाई मेरा आज के समय में थ्रेसर की सर्चिंग कर रहा है, थ्रेसर ढूंढ रहा है कि बेस्ट थ्रेसर कौन सा लूँ मैं, तो वो इसको भी अपनी लिस्ट में ज़रूर रखे, एक बार इस थ्रेसर की तरफ भी ज़रूर देखे। तो मैं मिलूंगा आपसे ऐसी ही किसी नई और शानदार वीडियो को लेकर, तब तक के लिए हृदय की गहराइयों से मुस्कुराहट के साथ प्रेम पूर्वक धन्यवाद।